Dear friends, welcome to shobhit agarwal classes. फिर से हमारी वही सीरीज चल रही है idioms और phrases से रिलेटेड, और इसका ये पार्ट टू है और एक हज़ार से ज़्यादा हम इस सीरीज़ में हम डिस्कस करेंगे और ये आपके सभी एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट रहेगा। TGT, PGT, SSC, bank, NVS, KVS, TGT, PGT, TGT, PGT, state level का हो चाहे सेंट्रल लेवल का हो, किसी भी लेवल का एग्ज़ाम हो, इंपॉर्टेंट वीडियो रहेगी ये सभी। इसका पार्ट टू है और अगर आपको पीडीएफ चाहिए और आपको कुछ चीज़ें और एक्स्ट्रा ऐड करनी है तो आप टेलीग्राम चैनल को भी ज़रूर फॉलो करें। मेरा इंट्रोडक्शन आप सभी के सामने स्क्रीन पर आप देख सकते हैं। ऑलरेडी हम दो लेक्चर डाल चुका हूं मैं, एक लेक्चर, और आज जो इससे आगे हम पढ़ेंगे हम एस पी bakshi को ही पढ़ रहे हैं। ब्रेक द न्यूज़ का मतलब होता है टू गिव बैड न्यूज़। जब कोई व्यक्ति कोई गलत न्यूज़ दे, बैड न्यूज़ दे, किसी के लिए अच्छी न्यूज़ ना हो तो वो होता है break the news. He broke the news of her husband's death very gently so as to lessen the intensity of the shock. उसने जो उसके पति की मृत्यु की बात जो है इतने सज्जनतापूर्वक कही, जो वो शौक लगता उसे, उसका इंटेंसिटी जो थी वो थोड़ा कम हुई। Burn a hole in one's pocket का मतलब होता है जब धन तेज़ी से खर्च हो। आज दिन अब जैसे महंगाई बढ़ रही है तो धन हमारा तेज़ी से ही खर्च हो रहा है। Money given to a spendthrift only burns a hole in his pocket. बहुत ही अच्छी लाइन है। देखिए, money spent quickly. Bury the hatchet का मतलब होता है टू मेक पीस। जब कोई झगड़ा हो उसमें शांति स्थापित करना। India and Pakistan must bury the hatchet to bring about peace to the region. जो इंडिया पाकिस्तान है उन्हें अपनी शांति जो है पीस के बारे में सोचना चाहिए। बिसाइड वन सेल्फ का मतलब है टू फील एक्सेसिवली का मतलब होता है जब कोई दुख महसूस करे, भावनात्मक रूप से काफ़ी दुख जो है महसूस करे। Due to the accidental death of his wife, उसकी वाइफ की एक्सीडेंटल डेथ के कारण he was beside himself with Chris grief. वो उसने फील बहुत ज़्यादा एक्सेसिव फील वो कर रहा है। बैड ब्लड का मतलब होता है बिटर रिलेशन, जब किसी के साथ बहुत ही कठोर रिलेशन हो। The riot had created bad blood between the two communities in India. जो झगड़ा है उसने क्रिएट किया है बिटर रिलेशनशिप दो समुदाय के बीच में भारत में। ब्लैक एंड ब्लू का मतलब होता है किसी को बहुत बुरी तरह मार देना, मारना, पीटना। Thief was beaten black and blue by police. Beat about the bush का मतलब क्या होता है? To rock, to talk in a round about manner, घुमा फिरा कर बात कहना, मतलब डायरेक्ट मुद्दे पर ना आकर घुमा फिरा कर जब कोई बात कहे। We should always come to the point and should not beat about the bush. हमें पॉइंट पॉइंट पर आ जाना चाहिए, ऑलवेज हमेशा आ जाना चाहिए और घुमा फिरा कर बात नहीं करनी चाहिए। बीट द एयर का मतलब होता है मेक यूजलेस एफर्ट, कोई एफर्ट करे और वो यूजलेस हो। Some speaker merely beat the air in speech while preaching. कुछ जो स्पीकर्स होते हैं वो मुश्किल से ही beat the air useless effort करते हैं जब वो प्रीच करते हैं। Build castle in the air. Visionary scheme मतलब कि कोई ऐसी चीज़ आप सोचे जो कि सिर्फ दिवा सपनों स्वप्न ही हो। Many people who live in dreams, जो व्यक्ति सपनों में रहते हैं, build castle in the air, वो विजनरी स्कीम्स बनाते रहते हैं। Do not succeed in life, वो जीवन में सफल नहीं होते। ब्रेक द आइस का क्या मतलब होता है? इसका मतलब होता है कि बहुत ज़्यादा लंबी कोई साइलेंस चल रही हो, शांति हो, उसमें कोई व्यक्ति बोले सबसे पहली बार, वो होता है break the ice. In the meeting Rajesh broke the ice and suggested the plan to solve the problem. Meeting में राजेश जो था उसने वो बोला लंबी साइलेंस के बाद और सजेस्ट किया एक प्लान समस्या को सुलझाने के लिए। ब्रिंग टू बुक का मतलब होता है पनिश करना किसी को या किसी को जिम्मेदार ठहराना और उसे बुलाना, उत्तरदायी ठहराते हुए किसी को डराना, किसी को पनिश करने के लिए बुलाना भी कहा जा सकता है। Manager was brought to book for his negligence. अब निग्लिजेंस ड्यूटी पर अकर्मण्यता के कारण जो मैनेजर है उसे पनिश किया गया या उसे जिम्मेदार ठहराया गया। ब्रेथ वंस लॉस्ट का मतलब होता है मर जाना। बैक स्टेयर्स इन्फ्लुएंस का मतलब है गलत तरीके से। These days many person are persons are given good post through back stairs influence. गलत तरीके से आज के समय में क्या हो रहा है कि बहुत सारे जो लोग हैं उन्हें अच्छी पोस्ट गलत तरीके से दी जा रही है। Bird's eye view, concise view. We had a bird's eye view of the whole affair from the top of a giant wheel. बहुत ध्यान से, कॉन्साइज व्यू का मतलब होता है बहुत ज़्यादा ध्यान से किसी चीज़ को देखना। बर्ड्स आई व्यू होता है। बोल्ट फ्रॉम द ब्लू का मतलब होता है कि कोई अनएक्सपेक्टेड या सडन अचानक से कोई घटना हो या शौक हो जिससे कि शौक लगे हमें। The news of her husband death in the air crash came to her a bolt from the blue. Burn one's boat का मतलब होता है पॉइंट ऑफ नो रिटर्न, ऐसी स्थिति में पहुंच जाना कि आप वापसी ना कर सकें। We had burn our boat by declaring that we are not going to sign C T B T.
हम डिक्लेयर कर चुके हैं, हम साइन नहीं करेंगे सी टी बी टी पर, और we had burn our boats, मतलब हम अब इस पॉइंट से रिटर्न नहीं हो सकते। By the by, by the way जो हम बोल ही देते हैं, by the way, by the by what's your age, तुम्हारी उम्र क्या है। बी अप टू का मतलब होता है बी इक्वल टू, किसी की बराबरी। He is up to all the tricks of the trade to grind his own axe. Bated breath का मतलब होता है इन एंग्जाइटी अन एक्सपेक्टेंसी। जब बेटेड ब्रेथ का मतलब होता है जब आप एक्सपेक्ट करें कुछ चीज़, और या फिर एंग्जाइटी से रिलेटेड भी यहाँ पर ये बात कही गई है बेटेड ब्रेथ का मतलब। The fate of the match hung in balance, जो भविष्य है मैच का वो बैलेंस पर है। Everybody waited for the result with bated breath, और एक्सपेक्टेंसी से बहुत ज़्यादा उत्सुकता से बहुत ज़्यादा चिंता या चिंता होना, मतलब आप एक तरीके से एक्साइटमेंट के कारण चिंता हो जाना, उसके कारण सब मैच देखने, जो फेट है मैच का वो बैलेंस है इस समय, और जो सभी लोग देख रहे हैं बहुत ही ज़्यादा उत्सुकता से चिंता से देख रहे हैं। बैंडी वर्ड्स का मतलब होता है रैंगल या आर्ग्यू, तर्क वितर्क करना। Obedient children do not bandy words with their parents when they are advised. जो ओबिडेंट बच्चे होते हैं, आज्ञाकारी बच्चे, आर्ग्यू नहीं करते अपने पेरेंट्स से जब उन्हें एडवाइस दिया जाता है। बी इन वंस बॉनेट का मतलब है to be fussy. She seems to be have a bee in her bonnet because she always finding fault with others. Bee in बनी, बी इन वंस बॉनेट का मतलब ये भी होता है हार्ड टू प्लीज़ भी कहा जा सकता है इसे। हार्ड टू प्लीज़, किसी को जो मुश्किल से ही जो खुश हो। टू बी फसी का मतलब ये भी होता है कि शी सीम्स टू बी, जब कोई अपनी नॉलेज को बहुत ज़्यादा डिस्प्ले करे, यहाँ पर भी हम कह सकते हैं बनावटी एक तरीके कोई व्यक्ति हो, उसके लिए भी bee in one's bonnet use हो जाता है। बाइट द डस्ट, धूल चाटना, मतलब कि डिफीट हो जाना, हार जाना। ठीक है, यहाँ पर आप एग्जाम्पल के माध्यम से देख भी सकते हैं। ब्लू स्टॉकिंग का मतलब होता है एजुकेटेड पेडेंटिक, पेडेंटिक लेडी, एक एजुकेटेड लेकिन घमंडी औरत। Nobody likes to mix with her because she is blue stocking. Book worm होता है किताबी कीड़ा, जो पढ़ने में ही लगा रहता है। ब्रिंग डाउन द हाउस का मतलब होता है कि रिसीव एप्लोज, प्रशंसा प्राप्त करना। Though it was his maiden speech, उसकी सबसे प्रथम उसकी स्पीच थी। He brought down the house, उसने प्रशंसा प्राप्त की because of his ori oratory skill, उसके वार्तालाप करने की स्किल के कारण। ब्रोबीट का मतलब होता है टू बुली का मतलब होता है किसी को डांटना। President of the college union always try to browbeat the students oppose to him. जो प्रेसिडेंट है कॉलेज यूनियन का, हमेशा जो डांटता है या बुली करता है स्टूडेंट्स को जो उनके अपोजिट है। बैड एग का मतलब होता है वर्दलेस, कोई अयोग्य व्यक्ति होना। बिसाइड द मार्क का मतलब होता है इरेलेवेंट, अतर्कसंगत। Burn one's fingers. To get into trouble. To get into trouble, those who interfere in the affair of others often burn their fingers. अपनी परेशानी में पड़ जाना, जो दूसरे के अफेयर में बढ़ता है उस क्या होता है, परेशानी, वो अपने आप को परेशानी में डालता है। ब्राउन स्टडी का मतलब होता है डे ड्रीम, रेवरी भी कहा जाता है इसे, डे ड्रीम, दिवा सपना। He could not follow the significance of my offer, he was in brown study. Bank on का मतलब होता है डिपेंड ऑन, किसी पर निर्भर होना, बैंक ऑन होता है। ब्लेज द ट्रेल का मतलब टू स्टार्ट ए मूवमेंट, कोई शुरुआत करना किसी की भी चीज़ की, इंट्रोडक्शन लाना किसी चीज़ का, परिचय लाना, शुरुआत करना, ब्लेज द ट्रेल होता है। Surendra Nath Banerjee blaze the trail of Indian national movement. जो सुरेंद्र नाथ बनर्जी थे उन्होंने शुरुआत की थी मूवमेंट की, इंडियन नेशनल मूवमेंट की। Bull in a china shop, one who cause damage, जिसके कारण डैमेज हो, जिसके कारण क्षति हो, उसे कहा जाता है bull in a china shop. Most of the leaders of the freedom struggle have proved bulls in a china shop. By the rule of thumb का मतलब होता है प्रैक्टिकल, जब कोई कार्य करे प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस के according. In older time business was run by the rule of thumb. पुराने समय में बिजनेस प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस के माध्यम से चलाया जाता था। बिग ड्रॉ का मतलब होता है ह्यूज अट्रैक्शन, आप किसी से बहुत ज़्यादा सामने से अट्रैक्शन लें, ह्यूज। बिग ड्रॉ का मतलब होता है the match between India and Pakistan always a big draw. बिल्कुल पाकिस्तान भारत का मैच हमेशा अट्रैक्शन लेता है, huge. Broken reed, support that failed, और इसे अन, इसे सेल्फिश फ्रेंड भी कहा जा सकता है। When he needed help his friend prove to be a broken reed, selfish. Support that fail, कोई ऐसी सपोर्ट जो फेल हो जाए, जिससे हमें उम्मीद हो वो हमें धोखा दे दे, ब्रोकन रीड होता है। By the skin of the teeth का मतलब होता है नैरोली, बिल्कुल करीब से। He escape death in the in the accident by skin of teeth, बिल्कुल करीब से वो एक्सीडेंट से बचा। बोन ऑफ कंटेंशन का मतलब होता है कॉज ऑफ क्वेरल, झगड़े की जड़, एक तरह राड की जड़ या झगड़े की जड़। Since India got independence Kashmir problem has been a bone of contention between India and Pakistan. हालांकि यह समस्या अब नहीं रही 370 धारा के हटने के बाद। But peace of one's mind का मतलब होता है स्कोल्ड करना, किसी को डांटना। My father wrote to my brother giving a peace of mind about his insulting conduct. Insulting conduct किया उसके भाई ने, उसके पिता ने ब्रदर को लेटर लिखा।
डांटते हुए। Born with a silver spoon, जब कोई अमीर घर में कोई पैदा हो, एग्जाम्पल के माध्यम से आप देख सकते हैं। Born a silver spoon, silver से आप समझ लेंगे चांदी। Burn candle at both ends, एक तरीके से दोनों हाथों से धन लुटाना, ऐसे भी आप कह सकते हैं। और स्क्वेंडर, बहुत तेज़ी से धन निपटा देना या बहुत तेज़ी से चीज़ों को खर्च कर देना। After the death of his father he is burning candle at both hand. पिता की मृत्यु के बाद उसने धन जो है बहुत तेज़ी से खर्च करना शुरू कर दिया। इसके बाद ये देखते हैं बाई फिट्स एंड स्टार्ट्स का मतलब होता है कोई चीज़ जब इरेगुलरली की जाए, अनियमित रूप से। बाई डिंट ऑफ का मतलब है by force of, he achieve success in life by dint of hard work. Hard work करने के माध्यम से, हार्ड वर्क उसने किया इसलिए उसने अचीव की success. If we study by fits and start, यदि हम स्टडी करेंगे irregular, we can never be successful in exam. Blow hot and cold का मतलब होता है speak in favour and against at the same time. आप किसी व्यक्ति के फेवर में और साथ ही साथ आप उसके अपोजिट भी साथ ही साथ बोल दें तो वो होता है blow hot and cold. Do not trust those who blow hot and cold in the same breath. उन व्यक्ति पर विश्वास ना करो जो एक सांस में तुम्हारे एक बार फेवर में बोल देंगे, तुम्हारे फिर खिलाफ बोल देंगे। बाई एंड बाई का मतलब होता है ग्रेजुअली, धीरे धीरे। He is re recovering by and by after long illness. लंबी बीमारी के कारण वो ग्रेजुअली धीरे धीरे बीमारी से रिकवरी कर रहा है। ब्लू ब्लड का मतलब होता है एरिस्टोक्रेटिक ब्लड, जो राजतंत्र से रिलेटेड जिसका खून हो वो होता है blue blood. Though my friends has blue blood yet her conduct is very mean and vulgar. जो मेरा फ्रेंड है वो एरिस्टोक्रेटिक ब्लड उसके अंदर है, लेकिन वो क्या है, वो मीन है, तुच्छ है और वल्गर है। Carry matter with high hand, किसी भी चीज़ को डील करना व्यक्ति के साथ स्ट्रिक्टली, कोई भी डील करें किसी व्यक्ति से स्ट्रिक्टली करें तो वो होता है carry matter with high hands. The owner of the industry carry matter with high hand and expel two worker who are caught doing mischief in the office. जो ओनर है इंडस्ट्री का वो स्ट्रिक्टली उसने डील किया, डील किया एंड एक्सपेल्ड किया टू वर्कर्स को जो मिसचीफ करते हुए पाए गए ऑफिस में। क्लिप वंस विंग्स का मतलब होता है किसी की ताकत को कम कर देना। My elder brother is very ambitious but my brother will surely clip her wings. मेरा भाई एम्बिशियस है लेकिन मेरी माता उसके पावर जो है कम कर देगी, उसके पर कुतर देगी, ऐसा भी कहा जा सकता है। कम होम टू का मतलब होता है किसी को समझा देना या समझ देना। Seema wanted to be a teacher in the college but soon it came home to her, वो समझी।
वो चाहती थी कॉलेज में टीचर बनना, लेकिन समझी वो जल्द ही that she was not fit for the job as she was the only a graduate. वो उस काम के लिए उपयुक्त नहीं है क्योंकि अभी वो सिर्फ ग्रेजुएट है। कम टू स्टैंड स्टिल का मतलब है अचानक से रुक जाना, सडन स्टॉप। आप कह सकते हैं when we were going to Mussoorie yesterday our car came to a sudden still, हमारी कार अचानक से रुक गई right in the middle of the journey, यात्रा के बीच में। Come off with flying colour का मतलब होता है कोई चीज़ हमारी सक्सेसफुल समाप्त हो। The final football match was very crucial but finally we won and came off with flying colour. जो फाइनल फुटबॉल मैच था बहुत ही ज़्यादा क्रूशल था और हम जीत गए finally. Cross one's mind occur to oneself, जब कोई चीज़ अचानक से, जब कोई चीज़ बिल्कुल सही समय पे दिमाग में आ जाए। In the examination hall it cross my mind that I had left my pen outside on the table. जब एग्जामिनेशन हॉल में था तो मुझे अवगत हुआ, मुझे ऐसा महसूस दिया कि मैंने अपना पेन जो है मेज़ पर छोड़ आया हूँ। तो क्रॉस वंस माइंड का मतलब होता है जब दिमाग में कोई बात आ जाए। Occur oneself. Cry for moon, जब किसी इम्पॉसिबल चीज़ के लिए आप इच्छा करें तो बच्चे जो होते हैं ना वो क्राई फॉर मून ही करते रहते हैं, ठीक है। Curry favour with, curry favour का मतलब होता है किसी की फेवर को जीतना। Neena gave a lot of costly present to her science teacher to carry favour with him. Neena ने अपने साइंस टीचर को बहुत सारे प्रेजेंट दिए ताकि उसकी फेवर उसे मिल सके। कॉल स्पेड, स्पेड का मतलब होता है बिल्कुल साफ सुथरा कह देना, स्पष्टवादी। People often get angry when one calls spade spade. लोग बहुत गुस्सा हो जाते हैं जब कोई व्यक्ति साफ सुथरा बोल देता है। कैरी द डे का मतलब होता है win a victory. After initial setback India carry the day in the test match. शुरुआत के सेटबैक होने के बावजूद इंडिया जो है वो जीत गई test match. Cut a sorry figure, कोई पुअर शो देना, अपनी जो अपनी एक्सपेक्टेशन है उसके मुताबिक कार्य न करना। Speaker cut a sorry figure in the meeting, poor show. Speaker जो था उसे बेइज्जती का महसूस किया या उसने अच्छा कार्य नहीं किया जैसे उसे एक्सपेक्टेशन थी मीटिंग में। क्राई ओवर स्पिल्ट मिल्क का मतलब है रिपेंट करना, पश्चाताप करना। Careless student often have to cry over spilt milk during the exams. Exam के दौरान जो केयरलेस स्टूडेंट्स होते हैं उन्हें पश्चाताप करना होता है। Cut one's coat according to one's cloth, मतलब जितने पैर उतने ही, जितने चादर है उतने ही पैर पसारें। इसका मतलब ये है a wise man always cut his coat according to his cloth if he wants to be successful. अगर कोई बुद्धिमान व्यक्ति हमेशा अपना कोट, अपना कपड़ा, मतलब ये कह सकते हैं to live within one means, अपने जो माध्यम होता है उसी के माध्यम में जीना, जो बुद्धिमान लोग होते हैं वो ऐसे ही करते हैं।
नेक्स्ट है कॉल नेम्स। कॉल नेम्स का मतलब होता है अब्यूज़ करना, गाली देना। कर्टेन लेक्चर का मतलब होता है जब कोई हस्बैंड को डांटा जाए उसकी पत्नी के द्वारा। आपके सामने एग्जाम्पल है। Chip off the old block का मतलब है resemble one's parents and habit. अपने माता पिता की आदतें जब बच्चों में आ जाए जो उनके बिल्कुल रिजेंबल करे वो होता है chip off the old block. Example, my friend is quite helpful like her father, so she is a chip off the old block. जो मेरा फ्रेंड है, जो मेरी फ्रेंड है, वो अपने पिता की तरह है और रिजेंबल वंस पेरेंट्स, समझ गए होंगे। केविन का मतलब होता है झुक जाना, याइल्ड घुटने टेक देना, आपसे भी कह सकते हैं। क्लोवन होप का मतलब होता है एविल इंटेंशन, खराब खराब, ठीक है, इंटेंशन होना। Chinese show the cloven hoof in 1962, उन्नीस सौ बासठ में चीन ने एविल इंटेंशन दिखाई। कट थ्रोट का मतलब होता है tough. It is very difficult for Indian industry to survive in teeth of international cut throat competition. International cut throat competition में बहुत ही मुश्किल है इंडियन इंडस्ट्री को सर्वाइव करना। कॉल इन क्वेश्चन का मतलब होता है doubt. You should not call in question my honesty, तुम्हें मेरी ऑनेस्टी पर कभी भी संदेह नहीं होना चाहिए। चेक बाय जोल का मतलब होता है close together. In the metropolitan cities it is common that affluence and poverty exist cheek by jowl. जो क्या होता है कि जो एफ्लुएंस होता है, समृद्धि जो होती है, गरीबी जो होती है, मेट्रोपॉलिटन कम जो सिटीज़ होती हैं वहाँ पर आपको क्लोजली मिलेगी। कम टू ए पास का होता है कोई भी डिफ़िकल्ट सिचुएशन हो। Things have come to such a pretty pass that he is finally ruined. Difficult situation, जो थिंग्स थी, वस्तुएं उनके साथ सही नहीं थी, डिफ़िकल्ट सिचुएशन में थी। He is finally financially financially ruined, और वो फाइनेंशियली रुइंड हुआ। क्लोज शेव बाल बाल बच जाना, तो कहते हैं ना बाल बाल बच जाना, वो है close shave. Cut and dry का मतलब होता है readymade that can not be changed. There is a no there is no cut and dry formula for the success in life. जीवन में कोई भी रेडीमेड फॉर्म नहीं होता सक्सेस का, आपको मेहनत करनी होती है। क्लिंच द इशू होता है डिसाइड द मैटर, किसी भी मामले को सुलझाना, डिसाइड करना। When he agreed to leave the house for good, हमेशा के लिए, जब उसने हमेशा के लिए सहमत हुआ घर को छोड़ने का। It is clinch the issue, इसने मैटर को डिसाइड कर लिया। In the favour of his wife, उसकी पत्नी के फेवर में इस मामले ने डिसाइड किया। कैरी वंस पॉइंट का मतलब होता है विन अप्रूवल, किसी का अप्रूवल मिल जाना, वो होता है carry one's point. Checkered checkered career full of up and down, जब किसी का जीवन पूरा अप एंड डाउन से रिलेटेड हो वो होता है checkered and checkered career.
कट बोथ एंड्स का मतलब होता है argue in favour of both side. He is ambiguous because he always cut both ends, मतलब होता है कि आर्ग्यू करना in favour of both side, दोनों जो सामने हमारे कोई पार्टी हो उनके आर्ग्यू करना दोनों ही पक्ष के फेवर में, वो होता है कट बोथ एंड्स। कॉकश्योर का मतलब होता है वेरी मच श्योर और सर्टेन, निश्चित। He is so cocksure of his success that he applied for the job before the declaration of the result. वो निश्चित है अपनी सक्सेस के बारे में रिजल्ट के डिक्लेरेशन से भी पहले। कुक एस नॉक का मतलब होता है सो इम्प्यूडेंट कंटेम्प्ट, घृणा दिखाना किसी के प्रति। She so proud of her wealth that she always cock a snock at the act of her husband. वो अपने पति के काम पर हमेशा घृणा दिखाती रहती है क्योंकि वो अपने धन से बहुत ज़्यादा प्राउड महसूस करती है। चैप्टर एंड वर्ड्स का मतलब होता है in detail to give proof. इन दो चीज़ों से आप कह सकते हैं, डिटेल देना, बिल्कुल एक्सप्लेन करना किसी चीज़ को, या फिर सबूत देना, दो इसके अर्थ है। He has always, he has such a sharp memory, उसकी इतनी मेमोरी शार्प है that he can narrate the story chapter and words. वो पूरी डिटेल में, पूरी डिटेल में जो स्टोरी जो है वो नरेट कर सकता है। कूल वंस हील का मतलब होता है किसी की इंतज़ार करते रहना। He had to cool his heels before he could meet the president of the party. उसे इंतज़ार करना पड़ा, उसे इंतज़ार करना पड़ा इससे पहले कि वो प्रेसिडेंट से मिलता पार्टी के। Carrot, carrot and stick policy का मतलब होता है reward and punishment. A successful businessman follow the carrot and stick policy towards his employees. अपने कार्यकर्ता जो होते हैं, काम करने वाले होते हैं किसी के अंडर में, और सक्सेसफुल बिजनेसमैन वही होता है जो रिवार्ड और पनिशमेंट दोनों ही पॉलिसी को लेकर चलता है। गलत करे तो तो पनिश और अच्छा करे तो रिवार्ड। कम इन हैंडी का मतलब होता है to be useful. Take some woollen clothes, woollen clothes लो कुछ, they may come in handy in Shimla, वो शिमला में तुम्हारे काम आएंगे, यूजफुल होंगे। चलिए आई होप कुछ नई नई चीज़ें आपको इसमें पता चली होंगी। फिर से नई वीडियो में मिलूँगा आपको मैं। हमने यहाँ पर आज 226 पेज तक किया है, कल को 227 पेज पर हम स्टार्ट करेंगे। हमारा सी सीरीज जो है वो कंप्लीट हो गया है, कल को हम डी सीरीज स्टार्ट करेंगे। चलिए ठीक है, आई होप आपने सेशन को एंजॉय किया होगा, इन्फॉर्मेटिव रहा होगा। तो जो भी नए व्यूअर्स हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। मेरा इंट्रोडक्शन आपके सामने है ही, टेलीग्राम चैनल को भी जरूर फॉलो कर लें। सेकंड पार्ट था, थर्ड पार्ट लेकर आऊँगा। चलिए bye bye, stay tune with shobhit agarwal classes.